जय श्री कल्कि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज से ठीक पाँच दिनों के पश्चात यानी अठारह सितंबर दो हज़ार चौबीस को लगने जा रहा है साल का आखिरी चंद्र ग्रहण यानी लूनार एक्लिप्स। लूनार एक्लिप्स से डरने की ज़रूरत नहीं, लेकिन सतर्क रहना ज़रूरी है। जब भी ब्रह्मांड में कोई भी ऐसी घटना घटती है तो उसके अच्छे या बुरे संकेत धरती वासियों पर भी पड़ते हैं। इसलिए डरना नहीं है, बल्कि सावधानी रखनी है आने वाले समय के लिए। यूपी के हरदोई में आज एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। एक ट्रेन को उड़ाने की साजिश थी, यात्रियों की जान बाल बाल बच गई। दरअसल ये एक ऐसा षड्यंत्र रचा गया है जिसकी अभी जांच चल रही है, और अगर समय रहते सूझबूझ से ड्राइवर ने काम नहीं लिया होता तो शॉर्ट सर्किट के ज़रिए पूरी की पूरी ट्रेन में ब्लास्ट होने की पूरी तरह से तैयारी की जा चुकी थी। लेकिन ड्राइवर की सूझबूझ, भगवान की कृपा, ईश्वर का आशीर्वाद, उन यात्रियों के पुण्य कर्म जो उस ट्रेन में सफ़र कर रहे थे, सभी की जानें बच गई। इसलिए कहा जाता है कि आज का समय ऐसा समय जब अच्छे कर्मों का ज़रूर किसी न किसी रूप में हमें आशीर्वाद मिलता है। यानी कर्म जो अब हमें रिजल्ट दे रहे हैं वो बुरे और अच्छे दोनों हैं। तो चंद्र ग्रहण lunar eclipse अठारह सितंबर दो हज़ार चौबीस को होना स्टार्ट होगा, लेकिन उसके पहले ही, जैसा मैंने पहले के वीडियो में कहा था कि पंद्रह दिनों पहले या आठ दस दिनों पहले और पंद्रह दिनों बाद चंद्र ग्रहण के पश्चात या फिर एक महीने तक इसका इम्पैक्ट देखने को मिलता है। हालांकि चंद्र ग्रहण ये जो साल का आखिरी चंद्र ग्रहण है वो हमारे देश में, भारतवर्ष में नहीं दिखेगा, इसलिए सूतक काल भी नहीं लगने वाला। लेकिन चंद्र और राहु की युति पूर्व भाद्रपद नक्षत्र मीन राशि में जो लग रहा है वो एक ग्रहण योग का निर्माण कर रहा है, और पितृपक्ष में लगने वाला ये ग्रहण बिल्कुल भी हमारे देश के लिए, पूरी दुनिया के लिए शुभ संकेत नहीं दे रहा है। इसलिए जब ब्रह्मांड की ओर से चेतावनी पहले ही दे दी जाती है तो इंसान यदि उसकी अनदेखी करता है, कहीं ना कहीं उसका रिजल्ट उसे भुगतना ही पड़ता है।
सोई हुई असुरी ताकत अब जगने लगी हैं और ऐसे ऐसे षड्यंत्र आने वाले समय में खुलासे के रूप में लोगों के सामने आएंगे कि लोग भी समझ नहीं पाएंगे कि वास्तव में धरा पर ये हो क्या रहा है और अचानक ये कैसी घटनाएं घट रही हैं, जिनमें कम्युनल राइट्स सबसे मुख्य होगा। जी हाँ, कम्युनल राइट्स, धर्म के नाम पर ये जो धर्म युद्ध चल रहा है, हर धर्म के लोग, केवल सनातनी नहीं बल्कि हर धर्म के लोग अब सनातन पर प्रहार भी करेंगे, लेकिन हिंदू वर्ग जो सनातन का रक्षक है वो सनातन की रक्षा के लिए एवं हिंदू के अलावा भी आज मुस्लिम भी जो है, कई ऐसे अच्छे मुस्लिम हैं जो सपोर्ट करते हैं, जो गलत है उसे भी सपोर्ट करते हैं और जो अच्छी बात है, जो गलत है उसके अगेंस्ट बोलते हैं और जो अच्छी बात है उसे सपोर्ट भी करते हैं। तो जाति और धर्म का विवाद अब एक नए रूप में देखने को मिलेगा। इस समय से स्टार्ट हुआ है और आने वाले समय तक यानी एक महीने तक सूर्य ग्रहण भी लगने जा रहा है सेकेंड अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को, तो उसका भी असर पड़ेगा। लेकिन आज मैं लूनार एक्लिप्स की सिर्फ बात कर रही हूँ। अभी फ़िलहाल एक रहस्यमयी बीमारी गुजरात के कच्छ में सामने आई और लोगों को चौंका रही है। जो बीमारी के लक्षण केवल बुखार, लेकिन वो बुखार ऐसा हुआ है जिसके कारण पशुपालन करने वाले लोगों को करीब बारह दिनों में, पंद्रह दिनों के अंदर, बारह पंद्रह दिनों के अंदर पंद्रह मौतें हो गई हैं। और ये पंद्रह मौतें ऐसी हैं जो हॉस्पिटलाइज्ड हो गए हैं, उसके पश्चात भी उनकी डेथ हो रही है। अब डॉक्टर्स भी नहीं समझ पा रहे हैं कि वास्तव में ये हो क्या रहा है। अब जो पेशेंट है उनके ब्लड सैंपल्स को लेकर पुणे में भेजा गया है ताकि अच्छी तरह से जांच पड़ताल की जाए कि क्या पशुपालन करने वाले लोगों को होने वाली ये बीमारी केवल पशुओं से ट्रांसफ़र हो रही है या कोई और बात है। ये तो जांच के बाद पता चलेगी। लेकिन इसी तरह की बीमारियां अचानक से आप देखेंगे कुछ न कुछ नए नए तरीके के रोग केवल हमारे देश में नहीं बल्कि पूरे संसार में एवं पर्सनल लाइफ में भी इंसान के असर पड़ेगा। यानी हेल्थ के प्रति हर एक को जागरूक रहना पड़ेगा। हो सकता है चंद्रमा चूंकि मन का कारक है, मन इस समय आपका आउट ऑफ कंट्रोल जाएगा, मैंने पहले के वीडियो में भी बतलाया है। और मन यदि आउट ऑफ कंट्रोल जाता है तो इंसान अच्छाइयों की तरफ तो कम झुकता है लेकिन बुराइयों की तरफ तेजी से दौड़ता है। यही वो समय है जब असुरी शक्तियाँ अपना प्रबल प्रभाव इस दुनिया में उत्पात मचाने के लिए उसका उपयोग करेंगी और दुनिया में कोलाहल मचेगा। यानी कम्युनल राइट्स जो अभी स्टार्ट हुआ है शिमला में, आने वाले समय में पंजाब है, हरियाणा है, महाराष्ट्र है, इन सब जगहों पर यानी जहाँ जहाँ चुनाव इलेक्शन होने वाले हैं वहाँ वहाँ पर तू तू मैं मैं स्टार्ट हो जाएगी। एक छोटी सी बात होगी, लेकिन उस छोटी सी बात के कारण बहुत बड़ा बवाल मच जाएगा और सब लोग उसमें कूद पड़ेंगे। चूँकि ये राशि मीन राशि बृहस्पति गुरुदेव की राशि है, इसलिए धर्म से जुड़े मामले भी सामने आएंगे। यानी धर्म से जुड़े ऐसे लोग जो कि अपने आप को पंडित कहते हैं, धर्म गुरु कहते हैं, हो सकता है उनके मुंह से, चूँकि ग्रहण योग बन रहा है चंद्रमा और राहु का, तो उनके मुंह से कुछ ऐसे शब्द निकल जाएं, कुछ ऐसे वाक्य निकल जाएं जो दूसरे लोग पता नहीं किस रूप में उसे कैच करें और उसी की वजह से पूरी दुनिया में फिर से एक हंगामा बरसने लगे। क्योंकि हमारे देश में सूतक काल इसका नहीं लग रहा है, क्योंकि हमारे देश में ये दिखलाई नहीं पड़ेगा, लेकिन असर नहीं होगा चंद्र ग्रहण का। ये इस आप कश्मकश में मत रहिए कि इसका असर नहीं होगा, असर तो ज़रूर होगा, क्योंकि जब जब चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण लगता है तब तब असर होता है। और चूंकि ये ग्रहण योग का निर्माण कर रहा है चंद्रमा और राहु के कारण, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र और मीन राशि जो जुपिटर की राशि है, तो उसके कारण ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा बढ़ेगा और बॉर्डर पर फिर से एक बार उत्पात देखने को मिलेगा, चाहे हमारा देश किसी भी देश के साथ बॉर्डर शेयर करता हो। आतंकवादी घटनाएं ज़्यादा बढ़ेंगी और पश्चिम बंगाल जो कि अभी ऑलरेडी एक कोलाहल के माहौल से गुजर रहा है, आने वाले समय में इसमें और बढ़ोतरी होने वाली है। यानी बैकफुट पर आ गई है अब ममता सरकार। डॉक्टर्स सुप्रीम कोर्ट के कहने के पश्चात भी नहीं गए हैं उनसे मीटिंग करने के लिए। न्याय जो मिलने वाला है उसमें अभी समय लगेगा। ये समय जो है चंद्र ग्रहण का, इसमें आप देखेंगे जो काम होने वाला है वो डिले हो जाएगा। जी हाँ, हर काम में आपको लगेगा डिले हो रहा है, सही समय पर वो काम नहीं होगा और इसके कारण मन जो है विरक्ति की भावना से भर उठेगा। लेकिन इस दुष्प्रभाव से बचने के लिए जो ये कम्युनल राइट्स हो रहे हैं, नेगेटिव एनर्जी का उत्पात हो रहा है, कहीं पर आप देख रहे हैं प्राकृतिक आपदाएं, ये और प्रचंड विकराल रूप आने वाले समय में लेंगी। धार्मिक यात्राएं पर जाने वाले लोग बहुत सावधानी बरतें, भीड़ भाड़ के इलाकों में जाने से बचें।
रशिया ने यूक्रेन को न्यूक्लियर न्यूक्लियर वॉर के लिए, न्यूक्लियर वेपन्स के अटैक के लिए थ्रेटनिंग दिया है, लेकिन वो करेगा नहीं, इतना जान लीजिए। कुछ लोग बोल रहे हैं कि वो न्यूक्लियर वेपन्स अटैक कर देगा यूक्रेन पर, नहीं, रशिया इतना भी पागल नहीं है और हमारा देश इंटरवीन कर रहा है, दोनों को समझा रहा है। डेफिनेटली हमारे देश के समझाने से कुछ ना कुछ असर रशिया और यूक्रेन पर पड़ेगा, लेकिन युद्ध पूरी तरह रुकेगा नहीं। लेकिन ये एटॉमिक वेपन्स का इस्तेमाल फिलहाल रशिया नहीं करने वाला, लेकिन युद्ध का विकराल रूप आने वाले समय में और बढ़ने वाला है। तो पर्सनल लेवल पर हम अपने आप को शांत रखें, हेल्थ हमारा सही रहे, इसके लिए सबसे ज़रूरी है ग्रहण के दौरान महामृत्युंजय का जाप और अपने कर्मों पर ध्यान रखना। किसी के लिए कोई बुरे शब्द का इस्तेमाल न करें। जितना हो सके शिव का, हरि का मंत्रों का जाप करें, माँ शक्ति के मंत्रों का जाप करें। यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा और राहु की महादशा कुछ नहीं चल रही है, यदि कोई बैड पोजीशन में नहीं है, तो यही ग्रहण हो सकता है पूरी दुनिया के लिए ये बुरा असर नहीं, उसमें पूरी दुनिया में इतने करोड़ लोग हैं, तो किसी ना किसी के लिए ये अच्छी न्यूज़ भी लेकर आएगा। जिस प्रकार कोरोना काल में क्या पूरी दुनिया खत्म हो गई, क्या सभी के मृत्यु हुई? नहीं, कुछ लोगों की जानें भी बची, बहुत लोगों ने सरवाइव भी किया और बहुत लोगों को कोरोना हुआ भी नहीं। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार कोरोना का काल बीत गया, ये ग्रहण काल भी बीत जाएगा, लेकिन लोगों को आगाह करना मेरा कर्तव्य है। इसलिए मैं अपने ज्ञान के अनुसार मेरे व्यूवर्स को हमेशा एक alert देती रहती हूँ कि चेतावनी को समझते हुए, आने वाले समय के उपद्रव को भांपते हुए, जब ब्रह्मांड हमें ऑलरेडी आगाह कर रहा है तो उन बातों को समझते हुए हमें उस प्रोटेक्टिव शील्ड का ऑलरेडी अपने जीवन में इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देना चाहिए, जो ग्रहण के दुष्प्रभाव को हमारे जीवन में कम करे और हमें चंद्रदेव का आशीर्वाद भी मिले, राहुदेव का आशीर्वाद भी मिले और गुरुदेव बृहस्पति का भी आशीर्वाद मिले। Thank you very much for watching my video.